हाय फ्रेंड्स मेरा नाम Dr Debashish Chanda है। मैं सीके बिरला हॉस्पिटल की तरफ से ये वीडियो लेके आया हूँ। सीके बिरला हॉस्पिटल गुड़गांव में है, जिसमें हम लोग ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट को मैं रन करता हूँ। इस डिपार्टमेंट में क्या स्पेशलिटी है, इसमें बहुत सारे स्पेशल सर्जन्स हैं जो डिफरेंट डिफरेंट पर्टिकुलर जॉब को करते हैं। सो, मेरा काम उनमें से है joint preservation and joint replacement surgeries. आज का जो वीडियो हम दे रहे हैं वो है नी रिप्लेसमेंट से related do's and don'ts. Before surgery क्या डूज एंड डोंट्स रहना चाहिए, during surgery dos and don'ts क्या रहने चाहिए एंड After surgery आपके क्या डूज एंड डोंट्स रहने चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगता है तो please do like and share and definitely share to those who are thinking and planning for knee replacement surgeries. सबसे पहले हम बात करते हैं नी रिप्लेसमेंट से पहले, जब आप surgery के वेटिंग पीरियड में है, मतलब कि आपने मन बना लिया है या मन बना रहे हैं नी रिप्लेसमेंट का, उस समय आपको क्या-क्या डूज करने चाहिए। नंबर वन, आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अपनी बोन्स की स्ट्रेंथ को बनाने के लिए या जॉइंट की स्ट्रेंथ को बनाने के लिए अराउंड द जॉइंट मसल्स को स्ट्रेंथन करना चाहिए। मतलब कि exercise, strengthening exercise thigh muscles की एंड काफ मसल्स की। थाई के फ्रंट में होता है क्वाड्रिसेप्स मसल, बैक में होता है hamstring muscles as well as calf muscles को स्ट्रेंथन अगर हम कर ले तो हमारे नी रिप्लेसमेंट से प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाती है। नंबर टू, आपको डूज में और क्या करना चाहिए, vitamin D, B twelve and calcium rich diet and protein rich diet ज़्यादा रखनी चाहिए ताकि आपकी बोन्स स्ट्रांग हो और आपके जॉइंट स्ट्रांग रहे after surgery as well. Number three dos क्या होना चाहिए, जैसे नी रिप्लेसमेंट से पहले जो वेटिंग पीरियड है उसमें आप देखिए जिन्होंने surgery कराई है, जो पेशेंट ऐसे हैं जिन्होंने surgery करा ली है और ऑपरेशन से आ, आ, कम से कम छः महीना या साल भर के बाद है, उन लोगों से बात करें जिनके अच्छे रिजल्ट्स हुए हैं। टॉपर्स से मिलना ज़रूरी है। जैसे एग्जाम के पहले हम लोग टॉपर से मिलते हैं, वैसे ही ऐसे पेशेंट्स जिनकी surgery अच्छी हुई है उनसे मिलना ज़रूरी है, क्योंकि वो कुछ ऐसे नुस्खे आपको बता देते हैं जिससे कि आपकी surgery भी सक्सेसफुल हो सकती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको करनी चाहिए Before surgery. एक नहीं, दो नहीं, दस, जितने पेशेंट मिलते हैं उनसे ज़रूर मिले। नंबर फोर, आपको अपने जॉइंट की मोबिलिटी को बना के रखने के लिए वॉकिंग बिल्कुल ना छोड़ें। अगर आपको वॉक करते वक्त बहुत ज़्यादा पेन होता है तो स्टिक लें, सपोर्ट यूज कर सकते हैं, नी कैप्स यूज कर सकते हैं एंड जो बोन्स को झटकों से बचाने के लिए स्पोर्ट शूज, इनको जरूर पहन के वॉक करें। वॉक करने से हमारी बोन स्ट्रांग रहती है, तो वेटिंग पीरियड में हमारी बोन सॉफ्ट नहीं होंगी, जिससे हमारे पोस्ट ऑपरेटिव रिजल्ट्स, मतलब surgery के ड्यूरेशन में बोन्स हार्ड रहने के कारण इम्प्लांट की सेटिंग बेटर होती है, तो ये जरूर करें। इसके अलावा क्या चीजें आपको बिल्कुल नहीं करनी चाहिए? नंबर वन कि आपको surgery कराऊंगी इसलिए मुझे सारी एक्टिविटीज छोड़ देती हूँ क्योंकि अब तो सर्जन ने करना है, ये काम नहीं करना है। आपको सारी एक्टिविटीज बंद नहीं करनी है, क्योंकि द मोमेंट आप बंद कर देंगे बोन्स सॉफ्ट होना शुरू हो जाएंगी, मसल वेस्ट होना शुरू हो जाएंगी और surgery के बाद रिजल्ट्स अच्छे नहीं मिलेंगे।
नंबर टू, ऐसे किसी भी पेशेंट से ना मिले जो surgery करा के किसी कारण से परेशान है, क्योंकि हमेशा ये याद रखिए टॉपर के पास, एग्जाम के टॉपर के पास सौ रीजन होंगे एग्जाम को टॉप करने के और टाइप तरीके होंगे टॉप करने के। वैसे ही फेलियर के पास पचासों रीजन होंगे एग्जाम को फेल करने के। तो आपको ये जरूरी है कि ऐसे लोगों से ना मिले। अगर मिल भी रहते हैं आपके कोई जान पहचान में है तो उनकी जो फेलियर के कारण ढूँढने की कोशिश करिए रेदर देन उनके एक्सक्यूजेस को सुनने के लिए। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि बहुत सारे पेशेंट ऐसे होते हैं जो surgery कराने से जस्ट पहले कुछ ऐसे खराब लोगों से मिलते हैं और अपनी surgery नहीं कराते, जबकि हो सकता है कि उनकी surgery फेल होने के पचासों खराब रीजंस हो। तो इसलिए surgery से पहले अच्छे पेशेंट से मिलना जरूरी है क्योंकि वो पॉजिटिव मोटिवेशन देते हैं। इसके अलावा एक और चीज जो डोंट्स में आती है, जैसे अगर आप स्मोकिंग या अल्कोहल इंटेक बहुत ज्यादा लेते हैं तो इनको स्टॉप करें क्योंकि ये बोन हीलिंग को या सर्जिकल स्कार हीलिंग को डिले करते हैं। ठीक है, अगर कर सकते हैं तो आप अपने वेट को रिड्यूस कर सकते हैं, ये भी डूज में आता है। अगर आप डाइट से बोन अपना वेट रिड्यूस कर सकते हैं before surgery, it is helpful. But definitely yes, मुझे लगता है इस पर ज्यादा फोकस मत करिए क्योंकि आप बहुत ज्यादा वेट इसलिए लूज नहीं कर पाएँगे क्योंकि आप एक्टिविटी और वॉकिंग बहुत ज्यादा नहीं कर पा रहे होंगे आर्थराइटिस के कारण, जिसके कारण वेट लॉस करना डिफिकल्ट रहता है। सो ये जो टॉपिक मैंने बताया ये है do's and don'ts before surgery. Now during या जिस surgery के समय जब हम एडमिशन के लिए जाते हैं हॉस्पिटल में क्या करना चाहिए एंड हॉस्पिटल के बाद इमीडिएटली बाद क्या चीजें करनी चाहिए क्या नहीं करनी चाहिए उसके बारे में बताता हूँ। नंबर वन, आप जब भी surgery के लिए जा रहे हैं तो अपने शुगर लेवल्स जरूर चेक करा लें, आपका शुगर कंट्रोल होना चाहिए, आपको कोई यूरिनरी इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए, ये जरूर देख लें कि आपको एक्टिव कोई इन्फेक्शन ना हो रहा हो। अगर आपको कोई एक्टिव इन्फेक्शन हो रहा है, मतलब यूरिनरी बर्निंग सेंसेशन हो रही है, कफ है, सोर थ्रोट है, फीवर आ रहा है, तो डॉक्टर को जरूर इन्फॉर्म कर दें और हो सकता है surgery को दो एक हफ्ता डिफर करने की जरूरत पड़ सकती है। नंबर थ्री, अगर आपको कोई बॉडी में रैशेज या किसी तरह की कोई इश्यूज आ रहे हैं तो उसको जरूर रेड फ्लैग की तरह डॉक्टर को बता दें। बहुत से लोग पेशेंट्स ये बताना भूल जाते हैं, मुझे लगता है ये बताना बहुत जरूरी है। नंबर थ्री, आपको एक और चीज बहुत अच्छी डोज में रखनी है कि पॉजिटिव माइंडसेट के साथ surgery के लिए एडमिशन के लिए आना है। आपको एकदम ऐसे रहना है कि हाँ ये सक्सेसफुल surgery है और ये सक्सेसफुल होगी surgery. Surgery के दिन आप जब एडमिशन के लिए आए तो स्क्रब बाथ लेके आए, बॉडी को अच्छे से क्लीन करके आए, शैम्पू के साथ सर बाल धो के आए, नाखून काट के नाखून साफ करके आए, क्योंकि इन्फेक्शन के रेट इनसे कम हो जाते हैं। तो ये डोज बहुत जरूरी है एडमिशन से पहले। अगेन एडमिशन के बाद आपका गोल ये रहना चाहिए, अगर मेरी आज surgery हुई है सवेरे तो शाम को मुझे स्टैंडिंग करनी है। फिजियोथेरेपी रिहैब वाले से पहले ही बात करके रखिए कि मुझे शाम को स्टैंडिंग करानी करानी है। मैं अपने पेशेंट को 99.9% टाइम कोशिश करता हूँ कि इवनिंग सेम इवनिंग में खड़े हो जाए। ये बहुत ज़रूरी है जिससे कि chances of deep vein thrombosis बहुत कम हो जाते हैं। शाम को ही वॉक करना शुरू करें, अगले दिन आप रूम के अंदर चलना शुरू करें। डूज में बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी आपका डॉक्टर आपको गाइड करे, आपका फिजियोथेरेपिस्ट गाइड करे, उसे एकदम रिलीजियसली फॉलो करना है। ऐसा नहीं है कि आप उनमें से आधी बातें मान रहे हैं, आधी नहीं मान रहे। तो प्लीज़ उनको फॉलो करें, क्योंकि वो लोग रेगुलर रोज पेशेंट देखते हैं, आप अपनी surgery पहली बार कराने आए। जितनी भी बातें बताएँ उनको अच्छे से समझे, आपके साथ जो भी अटेंडेंट साथ में रहे, कोशिश करें उनको सारी बातें फॉलो करनी दोनों लोगों को चाहिए। नंबर थ्री, जिस ड्यूरेशन में आप हॉस्पिटल में एडमिटेड है, आप उस ड्यूरेशन में देखें कि मैं बेड से कैसे निकलूं, कैसे मुझे चलना चाहिए, वॉकर का यूज़ कैसे करना चाहिए, मुझे मोशन यूरिन पास करना, मोशन पास करना किस तरह करना है, बाथरूम कैसे यूज़ करना है, वो सीख ले। ये सब सी, सीखना हॉस्पिटल के अंदर ज़रूरी है, क्योंकि अगले दिन से आप इसको घर पे भी करने वाले हो। तो घर के अंदर जो ट्रेनिंग है वो हॉस्पिटल के अंदर से ही स्टार्ट हो जानी चाहिए। हॉस्पिटल में ये ना सोचे, बहुत सारे लोग सोचते हैं चलो हॉस्पिटल में तो हमने रेस्ट करना है और घर जाके सारी चीज़ें करनी है। नहीं, घर में आपको जो चीज़ें करनी है उसकी प्रिपरेशन हॉस्पिटल में स्टार्ट हो जाएगी। So as soon as possible आपका गोल होना चाहिए मैं सारी चीज़ें सीख जाऊँ एक दो दिन में, क्योंकि दो दिन से ज़्यादा आजकल हम हॉस्पिटल में रखते नहीं है किसी को। तो दो दिन के अंदर मैं सारी चीज़ें कंप्लीट सीख जाऊँ, चौबीस घंटा अड़तालीस घंटा काफ़ी होता है ये सब चीज़ें सीखने के लिए। नंबर फाइव, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जैसा ड्यूरिंग और After surgery डॉक्टर्स आपको गाइड करें, इमीडिएटली पोस्ट surgery डॉक्टर्स आपको बहुत सारी चीज़ें आपके surgery के बोन्स के बारे में बताते हैं, उनको नोट करके रख लीजिए। बोन्स कैसी है, स्ट्रांग है, वीक है, बहुत स्ट्रांग है, उनमें मसल एक्टिविटीज कैसी थी, ड्यूरिंग surgery कैसा गया, ये चीज़ें ज़रूर पूछ लें, क्योंकि लॉन्ग टर्म में आपको हेल्पफुल होगी। डोंट्स, क्या क्या चीज़ें नहीं करनी है। एक तो बहुत ज़्यादा डर को अंदर से हटा देना है, डर नहीं रखना है, जो जो एडवाइस करे उसको फॉलो करने की कोशिश करें। नंबर थ्री, ये ना कोशिश करें कि मैं आज स्टैंडिंग नहीं करके कल करूं, ठीक है। अगर आपको कोई मेडिकल इश्यू है, कुछ है, तो आपको डॉक्टर बताएंगे, आपकी फिजियो टीम आपको पहले इन्फॉर्म कर देगी कि हम ऐसी चीज़ें नहीं करने वाले। नंबर थ्री, हॉस्पिटल के ड्यूरेशन में भी अपनी सारी रिपोर्ट्स के बारे में जाने। शुगर लेवल बहुत ज़्यादा अगर आपका बढ़ता है तो उसको कंट्रोल में रखने के लिए जागरूक रहें। नंबर फोर, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसे आइस पैक करने के लिए हम लोग पेशेंट्स को बोलते हैं, बहुत सारे पेशेंट्स अपने आइस पैक को बॉडी के ऊपर लगा के छोड़ देते हैं। लगा के छोड़ना नहीं है, इसे दो दो मिनट में चेंज करते रहना है, क्योंकि आइस बर्न भी बहुत समय हो सकते हैं। तो फ्रॉस्ट बाइट से बचने के लिए आइस पैक को रेगुलर मूव करें, आइस पैक को लगा के छोड़ ना दें। नंबर थ्री, अपनी ड्रेसिंग के आसपास बहुत समय पेशेंट को इचिंग होती है, वो ड्राइनेस या हीलिंग का साइन होता है, बहुत समय पेशेंट उसमें इचिंग करना शुरू कर देते हैं। प्लीज do not etch, क्योंकि हो सकता है उससे आपके नाखून से कुछ कट लग जाए और आपको घाव बनने की कोशिश हो। लास्टली, जिस समय आपका डिस्चार्ज हो रहा हो, सारी एडवाइसेस को अच्छे से समझ लें। बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जो एडवाइसेस को समझते नहीं है और घर जाके हो सकता है उनमें से सारी एडवाइसेस पूरी ना कर रहे हो। मेडिसिन कब लेनी है, कैसे लेनी है, कौन सी चीज़ें, सारी चीज़ें डिटेल में समझ लें। सारी चीज़ों को, आइसिंग को कब करना है, डीवीटी स्टॉकिंग्स को कब पहनना है, फिजियोथेरेपी कब कब करनी है, इसकी डिटेल एडवाइसेस अच्छे से समझ के जानी है आप।
लास्टली घबराए ना बिल्कुल भी, ठीक है? अगर आपको डॉक्टर नहीं बताते तो आप डॉक्टर के असिस्टेंट या डॉक्टर के साथ की टीम के मेंबर से ज़रूर पूछें। Now next phase आता है घर जाके क्या करना है। नाउ घर जाने के बाद आपको ये याद रखना है कि आपको जैसे हम, हमारे यहाँ सर्जरीज होती है, हम पेशेंट को प्रॉपर केयर होम में भी देते हैं। घर पे आपके फिजियोथेरेपिस्ट आएगा एक्सरसाइजेस कराने के लिए, तो प्लीज उनकी एडवाइसेस पूरी फॉलो करें, ठीक है। ड्रेसिंग के लिए भी आजकल बहुत ज़रूरत नहीं पड़ती, इनकेस अगर आपको ड्रेसिंग चेंज की ज़रूरत पड़ती है तो हॉस्पिटल से ही भेजते हैं। अपनी ड्रेसिंग्स को खुद छेड़ने की कोशिश ना करें, खुद चेंज करने की कोशिश ना करें। थर्ड, ड्रेसिंग्स को बहुत ज़्यादा वाटरप्रूफ होते हैं मगर बहुत ज़्यादा पानी से धोने की कोशिश ना करें, क्योंकि गीला होने से प्रॉब्लम बढ़ सकती है उसमें। तो अगर आपको ड्रेसिंग में कोई भी ब्लीडिंग या कुछ होता है तो इमीडिएटली इन्फॉर्म करना, ऐसा नहीं होता है कि आप उसको दो दिन रख ले या पास में से किसी को बुला के ड्रेसिंग को चेंज करा ले। इनको कभी भी नहीं कराना चाहिए, क्योंकि हो सकता है आपके घर के आसपास वाले जो ड्रेसर्स हो उन लोगों ने नी रिप्लेसमेंट वाले सर्जरीज कभी देखी ना हो। तो डोंट्स है ये कम्प्लीटली कि आप अपनी ड्रेसिंग को बाहर बिल्कुल छेड़ने ना दें, उनको डॉक्टर्स के वहां से ही बुलाए ड्रेसिंग्स को चेंज करने के लिए। नंबर थ्री, आप अपनी एक्टिविटीज को घर पे करें। घर पे ऐसा ना हो कि मैं बेड पे ही सारा दिन पड़ी रहती हूँ या पड़ा रहता हूँ, मुझे अपने काम करने शुरू करने हैं। दूसरे तीसरे चौथे दिन तक मैं अपने पानी को खुद लेके पीऊँ, अपनी चाय खुद बना के पीऊँ, और टारगेट हो पंद्रह से बीस दिन के अंदर मैं अपने सारी हाउस होल्ड एक्टिविटीज पे वापस चला जाऊँ, ठीक है। जितना मैं एक्टिव रहूंगा इनिशियल डे में, उतने ही चांसेस ऑफ इन्फेक्शन और डीप वेन थ्रोम्बोसिस कम हो जाते हैं। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन सब चीज़ों पे खासा ध्यान रखें। सेकंड, अगर आपको फीवर आता है, आपको चिल्स के साथ रैगर आती है, रेडनेस आ जाती है या ब्लड के क्लॉट्स बनने लग जाते हैं पैरों पे, हाथों में या बॉडी में, तो इमीडिएटली इन्फॉर्म करना है। इनके लिए ऐसा नहीं है कि मैंने आज आया और मैं कल डॉक्टर को बताऊं। डॉक्टर की टीम का नंबर्स डिस्चार्ज पेपर पे आमतौर पे दिए होते हैं, उन पे कॉल करके आप इन्फॉर्म करिए, व्हाट्सएप पे मैसेजेस भेजिए और पिक्चर्स भेजिए, या आपके घर पे अगर फिजियोथेरेपिस्ट टीम से आ रहे हैं तो उनको बोलिए कि इसको अपडेट करें, क्योंकि बहुत समय ये सारी चीज़ें खतरनाक हो सकती है और उनको अर्ली डिटेक्ट करना, रोकना ज़रूरी है, जैसे इन्फेक्शन। नंबर टू, आइस के कारण अगर हम आइसिंग करते हैं पेशेंट को, उससे पेन रिलीफ आता है। पेन रिलीफ के लिए आइसिंग कम से कम चार से पांच बार ज़रूर करें, मगर आइस पैक को लगा के छोड़ना दें, क्योंकि आइस से फ्रॉस्ट बाइट भी होता है। एक जगह पे आइस पैक दो से तीन मिनट से ज़्यादा नहीं रखना है और चारों तरफ घुमाते रहना है। घुटने के पीछे की तरफ ब्लड वेसल्स होते हैं तो वहां पे बिल्कुल भी आइसिंग नहीं करनी है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि डीवीटी स्टॉकिंग्स, बहुत सारे जगह पे देखा है हम लोगों ने कि डॉक्टर्स डीवीटी स्टॉकिंग्स नहीं अलाउ करते, देते नहीं है, बट हमारे हॉस्पिटल में regularly routinely class two stockings हर एक को प्रोफाइलेक्सिस के लिए, मतलब क्लॉट को रोकने के लिए दिया जाता है। इनको आठ से दस घंटा पहनना जरूरी है। चौबीस घंटे पहनना चाहते हैं पहन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट डीवीटी स्टॉकिंग्स को करेक्ट वे में पहनना बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे हॉस्पिटल्स में दिए नहीं जाते, इसलिए वो लोग पेशेंट्स बहुत सारे सोचते हैं कि इनकी कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए, बिना हेलमेट के बाइक चलाना पॉसिबल है और उसमें हो सकता है इंजरी ना हो। और जिसके घर में हेड इंजरी हो जाती है उसके घर में कोई पूछता नहीं है कि उस पर्सन की हालत कैसी है जिसने हेलमेट के बिना चलाया है गाड़ी। तो अगर डीप वेन थ्रोम्बोसिस हो गया और उसके बाद आप ये सोचे कि मेरे को क्यों हुआ, तो उसको रोकना मुश्किल है। इसलिए prevention is better than cure. DVT stockings must होती है, जरूर पहने। नंबर थ्री, एक और बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए चीज है कि फिजियोथेरेपी के लिए मना ना करें। बहुत सारे पेशेंट्स फिजियोथेरेपी एक्सरसाइजेस के लिए मना कर देते हैं, कहते हैं हमारे डॉक्टर ने एडवाइस नहीं की है। देखिए, एक्सरसाइज करने से पेन नहीं होगा, एक्सरसाइज से डरे ना, एक्सरसाइज करने से फास्टर रिकवरी होती है। अगर आपका फिजियोथेरेपिस्ट ट्रेंड है या डॉक्टर की टीम से आया तो वो बहुत चीजें जानता होगा, बहुत सारे एक्स्ट्रा एक्टिविटीज करेगा जिसके कारण आपका रिजल्ट बेटर होगा। हो सकता है आप नीचे जमीन पे पालती मार के भी बैठे और अपने सारे काम कर सके। तो इसलिए एक्सरसाइजेस से डरे ना, एक्सरसाइजेस को रेगुलर करें और इनको एक हेल्दी वे में अपने हैबिट में डाल लें ताकि लॉन्ग टर्म आप एक्सरसाइजेस को कर सकते हैं। इसके अलावा एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि लॉन्ग टर्म में हमें क्या केयर केयर लेनी है, do's and don'ts in long term, मतलब कि तीन से छह महीने के बाद नी रिप्लेसमेंट के बाद क्या-क्या चीजों का ध्यान रखें। नंबर वन, आपको वॉकिंग करना जरूरी है तीन से चार किलोमीटर या पांच किलोमीटर रोज का, जिससे आपकी बोन स्ट्रेंथ मेंटेन रहेंगी और इम्प्लांट की लाइफ लॉन्ग हो जाएगी। नंबर टू, आपको high protein and vitamin D and calcium rich diet या विटामिन डी का सप्लीमेंट लेना जरूरी है ताकि बोन स्ट्रांग रहे। सोचिए, लकड़ी में एक हैंडल लगाया है और लकड़ी नरम हो गई तो हैंडल जितना भी महंगा लगाया वो निकल सकता है। तो उसी तरह इम्प्लांट जब हमने बोन पे लगाया तो हमारी बोन का स्ट्रांग रहना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इम्प्लांट कौन से टाइप का और कितना अच्छा लगाया है। इम्प्लांट अच्छा लगाया है मगर बोन सॉफ्ट है तो लूज हो सकती है। इसको बचाने के लिए बोन स्ट्रेंथ के लिए high protein diet, calcium and vitamin D rich diet लेना है, विटामिन डी सप्लीमेंट्स को लेना है। Three, regular follow up checkups जरूर कराएं। जैसे हमारे यहाँ पे दूसरे हफ्ते में, छठे हफ्ते में, तीसरे महीने पे और साल भर पे ये एक रूटीन फॉलोअप प्रोटोकॉल है जो हम फॉलो करते हैं, पेशेंट्स को देखते हैं, जिसमें कि हर फॉलोअप के टाइम पे कुछ एक्सरे या बोन डेंसिटीज कराते हैं। ये कराना जरूरी है। और उसके बाद साल भर के बाद हर पहले पाँच साल तक दो साल में एक बार और उसके बाद हर पाँच साल में एक बार दिखाना जरूरी है। जैसे कि हम गाड़ी खरीदते हैं या कुछ बाइक खरीदते हैं, उसके बाद सर्विसिंग की जरूरत होती है, तो मुझे लगता है कि ये नी रिप्लेसमेंट के बाद बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि हमें रेगुलर करनी चाहिए। मैंने देखा है नाइन्टी परसेंट पेशेंट्स जो प्रॉब्लम फेस कर रहे होते हैं वो अपने डॉक्टर के पास surgery के बाद छठे हफ्ते के बाद कभी नहीं गए होते, कभी एक्सरे नहीं कराए होते, कभी बोन डेंसिटी नहीं कराए होते। पता चलता है कि बोन्स वीक होने के कारण उनको दर्द शुरू हो गया, इम्प्लांट लूजनिंग स्टार्ट हो गया, इंस्टेबिलिटी स्टार्ट हो गई। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है रेगुलर फॉलोअप कराना। Surgery करा के भूल जाना is not a right advice.
डूज एक और है कि रेगुलर एक्सरसाइजेस करने से मसल स्ट्रेंथ बढ़नी रहती है। लोगों को लगता है कि मैंने नी रिप्लेसमेंट करा लिया, अब मुझे कुछ नहीं करना। भाई आपने सिर्फ जॉइंट रिप्लेस किया है, मसल्स की एक्टिविटी तभी होगी जब आप एक्सरसाइजेस करोगे। तो रेगुलर एक्सरसाइजेस करके आप हेल्दी लाइफस्टाइल, मतलब कि आपने surgery करी थी, मैं अपनी सारी एक्टिविटीज कर सकूं, जैसे जमीन पे बैठ सकूं, नीचे बैठ सकूं, सीढ़ी दौड़ के चढ़ सकूं, नॉर्मल जो गाड़ी चला सकूं, बसेस में चढ़ सकूं, ट्रेन ट्रैवल कर सकता हूँ, फ्लाइट ट्रैवल कर सकती हूँ, हाइकिंग कर सकते हैं, हिली एरियाज में चल सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं, इवन सर्फिंग भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें करने के लिए अगर surgery कराई थी तो आपको उन चीज़ों को करने के लिए एक्टिविटी को मेंटेन करके रखने की ज़रूरत है। ये सारे थे डूज एंड डोंट्स। मुझे लगता है कि फिर भी बहुत सारे ऐसे डूज एंड डोंट्स होंगे जो कि मैं मिस कर गया हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो do like and share, और आपका कोई सवाल है तो नीचे दिए कॉलम में आप इसके सवाल को पूछें। अगर आपका कोई ऐसा क्वेरी है जो मैंने जवाब नहीं दिया और आप पर्सनली आके मिलना चाहते हैं तो सीके बिरला हॉस्पिटल गुड़गांव में आके मिल सकते हैं। मुझे अपने सारे सवालों के जवाब पूछ सकते हैं। मुझे लगता है नॉलेज बांटने से ही बढ़ती है और डिस्कस करने से ही बढ़ती है। अगर आप पूछेंगे नहीं तो हो सकता है बहुत सारे सवाल हमेशा के लिए मिस कर जाए। Thanks for watching this video. If you like it, do like and share it. और जिस भी पेशेंट को इसकी ज़रूरत है, जो surgery के लिए वेट कर रहे हैं, उनको ज़रूर बोले एक बार इस वीडियो को देख लें।